नमस्कार, वेट एंड मेक में आपका स्वागत है, आज मैं सूजी का हल्वा बनाऊंगी, बीना पानी का हल्वा बनाऊंगी, देखिए एक कितना अच्छा बना हुआ है हल्वा बनाने के लिए एक कप सूजी लिये हैं, एक कप चीनी है, आधा कप घी है, दो कप दूध है पचीस से तीस किस्मी से दस बारा काजू है, छे बदाम है जिसको कट कर लिये हैं, पांच छोटी इलाइची है जिसका चिलका उतार दे हैं अब चलिए बनाना स्टार करते हैं, पेन में दो चमच घी डालूँगी और बाकी घी को रख देती हैं बाद में डालने के लिए, अब इसमें सूजी डाल दूँगी सूजी को मेडियम आज पर भूमना है सूजी को पांच मिनट हो गया भूमते हुए, अब मैं किसमिस को डाल देते हूं, और काजू को डाल देते हूं, थोरा बचा लेते हूं, बदान और काजू को रख देते हूं गार्मिस के लिए और इसको पांच मिनट भूनूंगे टोटल ये दस मिनट लगा है भूनने में अब इसका कलर चेंग होना शुरू हो गया है, हालका ब्राउन होने लगा है अब चिनी को डालूंगी चिनी को अच्छे से मिक्स करके दूद को डाल देना है अब इसे मेडियम आज पर पकाना है अब इलाइची को डाल दूदे अब इसको लगता चलाते रहना है तेरी नजर्न बचा हुआ घी को अब डाल दूदे तेरी नजर्न ने क्या कर दिया मुझसे ही मुझको जदा कर दिया तेरी नजर्न ने क्या कर दिया मुझसे ही मुझको जदा कर दिया मैं रहता हूँ तेरे पास कही अब मुझको मेरा रहा है सास नहीं दिल कहता है कसम से के थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुम से के धोड़ा एकरार हुआ तुम से के धोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुम से के धोड़ा एकरार हुआ तुम से के ज्यादा भी होगा तुम दी इसे के धोड़ा धोड़ा प्यार हुआ तुम से के धोड़ा थोड़ा प्यार हुआ अब हल्वा तैयार हो गया एह हल्वा बनने में टोटल पचीस मिनट लगा है तेरी नजर ने क्या कर दिया मुझसे ही मुझको जुदा कर दिया अब चुले को कर देती हूँ बनन और इसको अब ट्रांसपर कर देती हूँ और जो काजु बदाम रखे थी ना उससे इसको सजा देती हूँ देखिए हल्वा तैयार हो गया आपको मेरा हल्वा का रिष्पी कैसा लगा बताईएगा मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद